Welcome, good morning all dear friends. If you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. इस वीडियो में देख रहे हैं class 5 पर्यावरण मॉडल प्रश्न पत्र उत्तर सहित वार्षिक परीक्षा में पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण प्रश्न। फर्स्ट क्वेश्चन दोस्तों देखने को मिलेगा, वैकल्पिक प्रश्न 1 है 1 से 10 तक निम्न में से कौन सा जानवर अपनी गर्दन आसपास घुमा सकते हैं। तो ये आपके पास चार ऑप्शन है, ये चार ऑप्शन में सही ऑप्शन को बताना है कि आंसर आपका क्या होगा। तो करेक्ट आंसर होगा दोस्तों उत्तर ए, यानी उल्लू जो है अपना गर्दन को आगे पीछे घुमा सकता है। 2 नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं, इंसान को ग्लूकोज तब चढ़ाया जाता है जब क्या होता है, बुखार आता है, खून की कमी हो जाती है, या शरीर में ऊर्जा कम हो जाती है, या अर्जिन हो जाता है। ये प्यारे बच्चों देखें, ये आपके पास चार ऑप्शन है, सही ऑप्शन को चुनना है, इसी में से सही ऑप्शन क्या होगा। तो करेक्ट आंसर होगा option number C is right. ये आपको क्वेश्चन आपको बता रहे हैं, ये काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। किस समूह के बीजों को अंकुरित करके खाया जा सकता है? ये चार ऑप्शन देख रहे हैं, चार ऑप्शन में एक ऑप्शन सही होगा, option number B is right. चलते हैं क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट। इस क्वेश्चन को देख रहे हैं, क्वेश्चन नंबर 4 में निम्न में से किस जल स्रोत से पानी का शुद्ध पानी प्राप्त नहीं होता है? आंसर क्या होगा, option number D is right. इस तरह से बच्चों क्वेश्चन को देखने को मिल सकता है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 5, अंडा उबालते समय यदि पानी में नमक डाल दिया जाए तो क्या होगा? ये चार ऑप्शन है, चार ऑप्शन में सही ऑप्शन को चुनें कि करेक्ट आंसर क्या होगा। तो करेक्ट आंसर आप देख रहे हैं, आपके पास आंसर डी सही रहेगा, अंडा पानी में थोड़ी ऊपर तैरने लगेगा। आइए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट को देख रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे क्या कह रहा है, ये देख रहे हैं, ये चित्र आपके साथ दिखाया जा रहा है। क्या आप मच्छरों को दावत दे रहे हैं? सावधान रहें। तो ये सब आपको एडवर्टाइज यहाँ पर दिया जा रहा है और इसी से आपसे क्वेश्चन पूछा जा रहा है। यानी उक्त चित्र को देखें, नीचे दिए गए प्रश्न क्रमांक 6 से 10 तक प्रश्नों के लिए सही विकल्प का चयन करें। तो गड्ढों में भरे पानी में मिट्टी तेल छिड़कने से क्या होता है? ये देखिए आपके पास चार ऑप्शन है, इस चार ऑप्शन में से सही ऑप्शन को चुनना है कि आंसर आपका क्या होगा। तो करेक्ट आंसर होगा option number B is right, जो कि मच्छरों की संख्या घट जाएगी। आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर 7 में, उक्त चित्र में पानी फैलने से क्या क्या हो रहा है? तो पानी की बर्बादी हो रहा है। ये चार ऑप्शन को देखें और प्यारे बच्चों ध्यान रहे, आपके पास ऑप्शन है, ये डी नंबर सही होगा, आपके साथ आंसर भी आपके साथ हम शेयर कर रहे हैं। आइए क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट में आते हैं और 8 नंबर क्वेश्चन को देखते हैं कि हैंड पंप से निकलने वाले अतिरिक्त पानी का सदुपयोग किया जा सकता है। ये चार ऑप्शन है और इसमें से सही ऑप्शन को चुनना है। करेक्ट ए नंबर आपका सही होगा, बगीचे में प्रयोग कर सके। नेक्स्ट क्वेश्चन को देख रहे हैं बच्चों, क्वेश्चन नंबर 9 में कह रहा है कि मच्छरों की संख्या में कमी होगी यदि आसपास पानी इकट्ठा ना होने दें, गड्ढों को भर दें। इस तरह से चार ऑप्शन आपको एग्जाम में देखने को मिलेंगे, तो करेक्ट आंसर को चुनना है। तो करेक्ट आंसर होगा option number D is right. उपरोक्त सभी कथन आपके लिए सही है। क्वेश्चन नंबर 10 की बात करें तो मच्छरों के काटने से कौन सा रोग हो सकता है? मलेरिया होता है, डेंगू होता है, या चिकनगुनिया होता है, या उपरोक्त सभी होता है। ये चार ऑप्शन में सही ऑप्शन को चुनना है। करेक्ट आंसर होगा option number D is right.
क्वेश्चन नंबर आते हैं लघु उत्तरीय प्रश्न से, प्रश्न संख्या ग्यारह से बीस तक में लघु उत्तरीय प्रश्न दिए हुए हैं। आप अपना स्वयं का म्यूजियम बनाना चाहते हैं, म्यूजियम में रखी जाने वाले कोई दो चीज़ों के नाम लिखें। तो आंसर क्या लिखेंगे बच्चों? लिखेंगे पुराने सिक्के और पुराने चित्र। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, यदि आप अंतरिक्ष में हैं तो आपके बाल किस प्रकार रहेंगे? ये आपको क्वेश्चन देखने को मिल सकता है। तो आंसर क्या लिखेंगे? यदि हम अंतरिक्ष में हैं तो हमारे बाल खड़े रहेंगे। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें कि पेट्रोल एवं डीजल से चलने वाले वाहनों से कौन सा प्रदूषण होता है, ये आपका क्वेश्चन रहेगा। आंसर लिखेंगे वायु प्रदूषण is correct answer. Question number चौदह की बात करें, यदि अचानक भूकंप आ जाए और आप घर के अंदर ही फंस जाएं तो क्या होगा? तो आंसर लिखेंगे किसी मजबूत टेबल के नीचे बैठ जाएंगे, दीवारों के कोने में खड़े हो जाएंगे। ये आपकी सावधानी बरतनी चाहिए, यही इसमें कहा रहा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें, ठंड के सीजन में हाथ में फूंक मारकर क्या करते हैं? तो आंसर क्या लिखेंगे? हाथों को गर्म करते हैं, भुने हुए आलू या खाद्य पदार्थ को ठंडा करते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें, कोई तीन खेलों के नाम लिखें जो आप खेलते हैं और उसमें खेल सामग्री की आवश्यकता पड़ती है। तो आंसर क्या लिखेंगे? क्रिकेट, हॉकी और शतरंज। क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करें, झूम खेती में बीजों को कौन-कौन से तरीके से बोया जाता है? तो आंसर लिखेंगे झूम खेती में बीजों को छींट कर बोया जाता है। ये क्वेश्चन आपसे दोस्तों पूछा जाएगा एग्जाम में। क्वेश्चन नंबर अठारह की बात करें तो मध्य प्रदेश को सोया राज्य क्यों कहा जाता है? तो आंसर क्या लिखेंगे? तो मध्य प्रदेश में सोयाबीन की फसल सर्वाधिक होती है, इसलिए इसे सोया राज्य कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करें, खरपतवार को जमीन में क्यों दबाया जाना चाहिए? आंसर क्या लिखेंगे? खरपतवार को जमीन में दबाए जाने से वह नष्ट हो जाती है। बहुत ही सरल ढंग से आपको क्वेश्चन आंसर बता रहे हैं, वीडियो के अंत तक बने रहें और अच्छी तरह से आप अध्ययन करें। और इसमें लिखेंगे जमीन उपजाऊ भी बनती है। प्रश्न बीस की बात करें, बीस नंबर क्वेश्चन कर रहे हैं किसी आदिवासियों का साझा बैंक कहते हैं। तो आंसर क्या लिखेंगे? जंगलों को आदिवासियों का साझा बैंक कहा जाता है। क्वेश्चन नंबर अब आएंगे दीर्घ उत्तरी क्वेश्चन कि लॉन्ग क्वेश्चन में कैसे लिखा जाता है, इक्कीस से चौबीस तक क्वेश्चन रहेगा। तो इक्कीस नंबर क्वेश्चन में आप देख रहे हैं पशुओं को पालने से कौन-कौन से लाभ होते हैं, लिखिए, ये कहा रहा। तो उत्तर लिखेंगे पशुओं को पालने से निम्नलिखित लाभ होते हैं, पशुओं से दूध, मांस आदि खाद्य पदार्थ प्राप्त होते हैं। और दूसरा लिखेंगे कृषि कार्य के लिए खाद प्राप्त होती है। तीसरा लिखेंगे कृषि कार्य में जुताई, सामान ढुलाई में सहायता प्राप्त होती है। और इसमें और पॉइंट लिखेंगे पशुओं से ऊन, चमड़ा प्राप्त होता है जो दैनिक आवश्यकताओं की पूर्ति में सहायक होता है। क्वेश्चन नंबर बाईस की बात करें तो यहाँ पर देखें कि डॉक्टर किस यंत्र के द्वारा हमारे हृदय की धड़कनों को मापते हैं। तो ये क्वेश्चन आपको देखने को मिला। क्या ऐसा कोई और भी माध्यम है जिससे हम अपने हृदय धड़कनों को सुन सकते हैं? ये आपके साथ क्वेश्चन बताया जा रहा है। तो क्वेश्चन का आंसर आप क्या लिखेंगे? डॉक्टर स्टेथोस्कोप की सहायता से हमारे हृदय की धड़कनों को मापता है।
हम भी किसी पाइप या पन्ने के रोल के माध्यम से अपने हृदय की धड़कनों को सुन सकते हैं। ये आपको प्रैक्टिकल कर कर ये बता रहा है कि आप क्या किस तरह करेंगे। आइए क्वेश्चन नंबर तेईस की बात करें। ऐसे किन्हीं पांच तरीकों के बारे में लिखिए जिससे पेट्रोल एवं डीजल की बचत हो सकती है। तो आंसर क्या लिखेंगे? अधिक से अधिक सार्वजनिक वाहनों का प्रयोग किया जाना चाहिए, लाल बत्ती जलने पर वाहनों को बंद कर दिया जाना चाहिए और इसमें लिखेंगे सौर ऊर्जा आदि से चलने वाले वाहनों का प्रयोग करनी चाहिए। ये काफ़ी महत्वपूर्ण आंसर है। और लिखेंगे साइकिल, साइकिल रिक्शा का अधिक से अधिक प्रयोग करनी चाहिए जिससे प्रदूषित कम हो जाएंगे। बैटरी ऊर्जा से चलने वाले वाहनों का प्रयोग करना चाहिए। ये सभी आंसर आपके लिए महत्वपूर्ण है। अगर क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करें, निम्नलिखित को नक्शे पर दर्शाने हेतु संकेत बताइए। क्या लिखेंगे? कच्ची सड़क, स्कूल, जंगल, ये सबको कहाँ दर्शाएंगे? गांव, तालाब, ये सबको बताया जा रहा है। तो लिखेंगे क्या? कच्ची सड़क को इस तरह दिखाएंगे, स्कूल को इस तरह दिखाएंगे और जंगल को इस तरह दिखाएंगे, गांव को इस तरह दिखाएंगे। इसी तरह से फिगर को आपको बना के बताना है। ये सभी काफ़ी ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन और आंसर आपके लिए था। अगर ये वीडियो आपके लिए अच्छा रहा, वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों को भी शेयर कीजिए। Thank you for watching my video.